हेलो, opclasses के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। आज हम लोगों को पढ़ने हैं 30 जनवरी 2021 के मोस्ट एक्सपेक्टेड करेंट अफेयर्स। तो चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, ब्रांड फाइनेंस द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी वैश्विक स्तर पर तीसरी सबसे मूल्यवान IT सेवा ब्रांड बना है? तो हाल ही में ब्रांड फाइनेंस ने एक रिपोर्ट पेश की है जिसके तहत भारत की टाटा कंसल्टेंसी सर्विस वैश्विक स्तर पर तीसरी सबसे मूल्यवान IT सेवा कंपनी बन गई है। ब्रांड फाइनेंस की इस रिपोर्ट में पहले स्थान पर एसेंचर, दूसरे स्थान पर आईबीएम, जबकि तीसरे स्थान पर टीसीएस को रखा गया है। टॉप टेन में भारत की तीन और कंपनियां शामिल हैं जिनमें इन्फोसिस चौथे स्थान पर, एचसीएल सातवें स्थान पर, जबकि विप्रो नौवें स्थान पर है। एसेंचर की कुल वैश्विक ब्रांड मूल्य वैल्यू 26 अरब डॉलर है, जबकि आईबीएम की मार्केट वैल्यू 16.1 अरब डॉलर है। टीसीएस की कुल मार्केट वैल्यू 15 अरब डॉलर आंकी गई है। चलिए देखते हैं हमारा आज का दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है, धनलक्ष्मी बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में केरल के धनलक्ष्मी बैंक के एमडी और सीईओ जे के सिवन बनाए गए हैं। जे के सिवन धनलक्ष्मी बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होंगे। धनलक्ष्मी बैंक की स्थापना वर्ष 1927 में हुई थी। इसका मुख्यालय केरल के त्रिशूर में स्थित है। चलिए देखते हैं हमारा आज का तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने मोबाइल एक्शन गेम फौजी लॉन्च किया है? तो हाल ही में अभिनेता अक्षय कुमार ने मोबाइल एक्शन गेम फौजी लॉन्च किया है। फौजी का पूर्ण रूप है फियरलेस एंड यूनाइटेड गार्ड्स। यह एक online multiplayer battle royale action game है। इसको बेंगलुरु में विकसित किया गया है तथा इस गेम से होने वाली कमाई का 20% हिस्सा भारत के वीर नामक ट्रस्ट को दिया जाएगा। अभिनेता अक्षय कुमार ने 26 जनवरी 2021 को इसे लॉन्च किया है। अभी यह गेम केवल एंड्रॉयड ओरियो 8 से ऊपर के वर्जन पर काम करेगा। यह मुख्यतः तीन भाषाओं में काम कर रहा है जिसमें हिंदी, अंग्रेजी तथा तमिल भाषा शामिल है।
इसमें बैटल रॉयल मोड नहीं है, हालांकि स्टोरी मोड में इसमें लद्दाख की गलवान घाटी दिखाई जाएगी। इस गेम के 40 लाख प्री रजिस्ट्रेशन हो चुके थे और लॉन्चिंग के साथ ही 10 लाख डाउनलोड हो चुके हैं। चलिए देखते हैं हमारा आज का चौथा प्रश्न। चौथा प्रश्न है, व्यक्तिगत श्रेणी में सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 किसने जीता है? तो हाल ही में 23 जनवरी को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार घोषित किए गए, जिसमें राजेंद्र कुमार भंडारी ने व्यक्तिगत सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार जीता है। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार के तहत व्यक्तिगत श्रेणी में 5 लाख रुपए, जबकि संस्थान श्रेणी में इक्यावन लाख रुपए नकद दिए जाते हैं। प्रत्येक वर्ष 23 जनवरी को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार दिए जाते हैं। वहीं बात की जाए संस्थान की, तो वर्ष 2021 का सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार सतत पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी विकास सोसाइटी को दिया गया है। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 के लिए 1 जुलाई 2020 को आवेदन मांगे गए थे और कुल 371 आवेदन प्राप्त हुए थे। चलिए देखते हैं हमारा आज का पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने बालिकाओं के लिए पंख अभियान शुरू किया है? तो हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार ने 24 जनवरी को बालिका दिवस के अवसर पर बालिकाओं के लिए पंख अभियान की शुरुआत की है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल के मिंटो हॉल से पंख अभियान शुरू करने की घोषणा की थी। पंख अभियान के तहत बालिकाओं को सुरक्षा, जागरूकता तथा पोषण आदि तरीके से विकास सुनिश्चित करने की बात कही गई है। चलिए देखते हैं हमारा आज का छठवां प्रश्न। छठवां प्रश्न है, द्वितीय विश्व युद्ध ड्रामा इनटू द डार्कनेस ने भारत के इक्यावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में गोल्डन पीकॉक अवार्ड जीता है। फिल्म इनटू द डार्कनेस निम्नलिखित में से किस देश की है? तो हाल ही में डेनमार्क की फिल्म इनटू द डार्कनेस ने भारत के इक्यावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में गोल्डन पीकॉक अवार्ड जीता है। इनटू द डार्कनेस के डायरेक्टर एंडर्स रिफन हैं। हाल ही में गोवा में international film festival of India का इक्यावनवां संस्करण आयोजित किया गया था, जो कि कुल 9 दिन चला था।
इस संस्करण में कुल 224 फिल्में प्रदर्शित की गईं, जिसमें into the dark into the darkness को गोल्डन पीकॉक अवार्ड से सम्मानित किया गया था। वहीं बात की जाए silver peacock award for male के लिए तो तुजू चुआन ल्यू को द साइलेंट फॉरेस्ट के लिए सिल्वर पीकॉक अवार्ड दिया गया। वहीं silver peacock female award Zofia Steffiaz को I never cry के लिए दिया गया है। चलिए देखते हैं हमारा आज का सातवां प्रश्न। सातवां प्रश्न है, भारत के इक्यावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के जूरी के अध्यक्ष पाब्लो सेजर किस देश के फिल्म निर्माता हैं? तो हाल ही में भारत के गोवा राज्य में इक्यावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन किया गया, जिसमें जूरी के अध्यक्ष पाब्लो सेजर थे। पाब्लो सेजर अर्जेंटीना के फिल्म निर्माता। चलिए देखते हैं हमारा आज का आठवां प्रश्न। आठवां प्रश्न है, जर्मन वॉच के ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है? तो हाल ही में जर्मन वॉच द्वारा जारी वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक में भारत को सातवां स्थान मिला है। वर्ष 2020 में भारत इसमें पांचवें स्थान पर था। हाल ही में जारी वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक में पहले स्थान पर अफ्रीकी देश मोजाम्बिक है, दूसरे स्थान पर जिम्बाब्वे तथा तीसरे स्थान पर बहामास है। भारत से पहले चौथे स्थान पर जापान, पांचवें स्थान पर मालावी तथा छठवें स्थान पर अफगानिस्तान है। इस इंडेक्स के द्वारा बताया गया है कि वर्ष 2019 से 20 के बीच कुल 11,000 वैश्विक आपदाएं आई हैं, जिनमें कुल चार लाख पचहत्तर हजार लोगों की मृत्यु हुई है। इन आपदाओं में वैश्विक स्तर पर दो लाख छप्पन हजार करोड़ डॉलर का नुकसान हुआ है। चलिए देखते हैं हमारा आज का नौवां प्रश्न। नौवां प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस मनाया जाता है। वर्ष 2021 के अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस की थीम है सीमा शुल्क वसूली, नवीनीकरण और लचीलापन। चलिए देखते हैं हमारा आज का अंतिम प्रश्न। अंतिम प्रश्न है, एक एकल रॉकेट द्वारा किए गए सबसे अधिक उपग्रहों के विश्व रिकॉर्ड को तोड़ने के लिए स्पेस एक्स द्वारा एक रॉकेट फाल्कन9 पर कितने उपग्रह लॉन्च किए गए हैं? तो हाल ही में स्पेस एक्स कंपनी ने अपने रॉकेट फाल्कन9 से कुल 143 उपग्रह लॉन्च किए हैं और यह एक विश्व रिकॉर्ड है। इसके पहले भारत की कंपनी इसरो ने फरवरी 2017 में कुल 104 उपग्रह लॉन्च किए थे।
स्पेस एक्स द्वारा लॉन्च किए गए कुल 143 उपग्रहों में 133 कमर्शियल उपग्रह तथा 10 सरकारी उपग्रह हैं। इन उपग्रहों का प्रक्षेपण अमेरिका के फ्लोरिडा से किया गया है। स्पेस एक्स अरबपति कारोबारी एलन मस्क की कंपनी है। चलिए देखते हैं हमारा आज का क्वेश्चन ऑफ द डे। 30 जनवरी 2021 का क्वेश्चन ऑफ द डे है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के कितने सदस्य देश हैं? एक सौ छियासी, एक सौ सतासी, एक सौ अठासी या फिर एक सौ नवासी। इसके अलावा सेशन ऑफ द डे का क्वेश्चन है, हाल ही में फौजी मोबाइल एक्शन गेम लॉन्च किया गया है, फौजी का पूर्ण रूप क्या है? दोनों प्रश्नों के जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताने हैं।